अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। और आप सोच रहे होंगे कि आप ये कहाँ जंगलों के बीच में आ चुके हैं। तो आज हम एक और दरगाह शरीफ के ब्लॉग की तरफ चल रहे हैं और एक और छुपी हुई दरगाह को हम तलाश कर रहे हैं कि कोशिश कर रहे थे। तो एक और दरगाह शरीफ की ज़ियारत आपको कराएंगे, आप हमारे साथ बने रहें।
यहाँ आने के लिए पहले आपको Dindoshi depot की कोई भी बस पकड़ के Dindoshi depot उतरना है। उसके बाद आप वहाँ से पैदल 20 मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पर आप दरगाह की तरफ जा सकते हैं पैदल ही। आप देख सकते हैं ये रास्ता है, सीधे सीधे आप जाएंगे तो दरगाह शरीफ की तरफ आप पहुँच जाएंगे। आपको 20 से मैक्सिमम 25 मिनट्स लगेंगे दरगाह की तरफ पहुंचने के लिए। आप पैदल भी जा सकते हैं या तो आप ऑटो रिक्शा भी कर सकते हैं जो कि आपको दरगाह के गेट के बाहर उतार देगी।
आप देख सकते हैं ये सीधा सीधा आपको आना है। वहाँ से Dindoshi depot से आपको यहाँ तक आना है। यहाँ से फिर आपको ये लेफ़्ट दिखाई देगा इस तरफ, तो आपको इस लेफ़्ट की तरफ दरगाह शरीफ का रोड है, तो आपको यहाँ से लेफ़्ट लेना है। राइट में आप फिल्म सिटी रोड देख सकते हैं, ये फिल्म सिटी रोड है, ये tarmat company है। आप यहाँ से 5 मिनट्स के वॉकिंग डिस्टेंस पे दरगाह है, उस तरफ दरगाह शरीफ है। tarmat company है ये। आप रिक्शा से यहाँ तक आ सकते हैं और यहाँ से आप जा सकते हैं आगे। आप देख सकते हैं tarmat road बनाती है ये कंपनी।
ये आप देख सकते हैं ये दरगाह शरीफ का गेट है। यहाँ से दरगाह का रास्ता शुरू होता है। आप यहाँ पे बाइक अपनी भी लेके आ सकते हैं, यहाँ पे पार्किंग की भी सुविधा उपलब्ध है। ये आप सामने देख सकते हैं दरगाह शरीफ का रास्ता है। तो यहाँ से आपको आना है ऊपर की तरफ। और ये आप देख सकते हैं ये खम्बा जो है लाइट का, आपको ये फॉलो करते हुए जाना है। ये खम्बे को फॉलो करोगे तो आप दरगाह शरीफ की तरफ पहुँच जाओगे।
आप देख सकते हैं कि जंगलों के बीच में पहाड़ियों पे तो आपको ज़ियारत कराते हैं दरगाह शरीफ की। ये देख सकते हैं ये रास्ता है, ये पूरा जंगलों के बीच में से होता हुआ रास्ता है। ये नीचे पहाड़ी है, यहाँ से ऊपर आना है आपको। पूरा रास्ता आपको दिखाऊंगा मैं। ये पूरा रास्ता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे थोड़े घर भी बने हुए हैं जो यहाँ पे लोग रहते हैं उनके। एंड तक ब्लॉग ज़रूर देखिएगा, आपको सारी डिटेल्स देने की कोशिश करूँगा। जितनी जानकारी मुझे मिलेगी उतनी जानकारी आपको भी देने की कोशिश करूँगा, तो एंड तक वीडियो ज़रूर देखना। सकते हैं दरगाह शरीफ का गेट नज़र आ चुका है। हज़रत शहनशाह पहाड़ी पीर रहमतुल्लाह अलैह हज़रत मलंग शाह दूल्हे बेटी बीवी मेहंदी माँ, ये सामने एंट्रेंस है। बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है ये एंट्रेंस। आप देख सकते हैं आजू बाजू में पेड़ पौधे लगे हुए हैं अच्छे से। बहुत ही सुकून है यहाँ पे, आप भी आइए।
वो तन्हा कौन है? अल्लाहु अल्लाह। बादशाह वो कौन है? अल्लाहु अल्लाह। मेहरबान वो कौन है? अल्लाहु अल्लाह। क्या ऊंची शान है अल्लाहु अल्लाह, उसके सब निशान है अल्लाहु अल्लाह, सब दिलों की जान है अल्लाहु अल्लाह। अल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह अल्लाहु अल्लाह, मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह अल्लाहु अल्लाह, नूर मोहम्मद सल्लल्लाह अल्लाहु अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अल्लाह।
सामने आप जो पत्थर देख रहे हैं वो पत्थर उर्स के मौके पर उठाया जाता है। 11 लोग मिलकर इसे एक उंगली से उठाते हैं, जिसकी जो तमन्नाएं होती है वो हज़रत के सदक़े में कबूल होती है। इनका उर्स 22 और 23 मई को मनाया जाता है हर साल। और आप भी उर्स के मौके पर आ सकते हैं, आप अपनी फैमिली के साथ भी आ सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छी जगह बनी हुई है, आप फैमिली के साथ यहाँ पे आकर ज़ियारत कर सकते हैं और हज़रत के सदक़े तुफ़ैल में आप दुआ कर सकते हैं।
रक़त ऐनाय शौक़न वलितैबत ज़रफ़त अश्क़न फ़अतैतु इला हबीबी फ़हदह या क़ल्बु वरिफ़क़न सल्ली अला मुहम्मद अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलामु अलैका हबीबी या नबी अल्लाह अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलामु अलैका हबीबी या नबी अल्लाह या रसूल अल्लाह। क़ल्बी।